स्वागत है स्टूडेंट्स आपका हमारे चैनल पर। हम आपके लिए लेकर आए हैं कक्षा आठवीं का विषय गणित का प्रतिभा पूर्व मूल्यांकन वर्कशीट 2021-22 जो आपके स्कूलों में एग्जाम चल रही है उसके संदर्भ में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये बता दें, ये मध्य प्रदेश बोर्ड के कक्षा आठ का पेपर है, जिसमें हम खंड अ और खंड बी, जिस पहले खंड में सोलह प्रश्न हैं, दूसरे में दो हैं, टोटल अट्ठारह प्रश्न हैं, तीस और बीस अंक के हैं, तो टोटल पचास अंक हो गए। इसको आप पूरा सॉल्व करेंगे मेरे बताए अनुसार तो आपको पचास में से पचास मार्क्स इजीली मिल जाएंगे। तो आपको अंत तक देखना है और पूरे मार्क्स अर्जित करने हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। खंड अ बहुवैकल्पिक प्रश्न है, सभी एक मार्क्स के हैं। पहला प्रश्न देखिए, माइनस आठ गुना एक का मान क्या होगा? आठ हो जाएगा, ए उत्तर हो जाएगा। अगला है, पाँच बट्टे नौ को तीन बट्टे पाँच के व्युत्क्रम से गुना करने पर प्राप्त गुणनफल कैसा क्या होगा? व्युत्क्रम मतलब उल्टा, पाँच बट्टे नौ गुना पाँच बट्टे तीन कितना हो गया? पचम पच्चीस बट्टे सत्ताईस, तो सी उत्तर हो जाएगा हमारा। अगला देखिए, तीन की घात जीरो प्लस तीन की दो की घात जीरो ब्रैकेट में है, गुना कर रहे हैं पाँच की घात जीरो से, तो जिसकी भी घात जीरो होती है उसका मान एक होता है, तो एक प्लस एक गुना एक कितना हो गया? दो हो गया, बी उत्तर हो जाएगा दो। अगला है, आठ एक्स बट्टे नौ माइनस पाँच एक्स बट्टे नौ का मान क्या होगा? आठ एक्स माइनस पाँच एक्स में से घट जाएगा, कितना आ जाएगा? तीन एक्स बट्टे नौ, तीन से कट जाएगा नौ, कितना आ गया? एक्स बट्टे तीन उत्तर आ जाएगा, जो कि डी है। प्रश्न नंबर पाँच देखिए, एक न्यून कोण का संपूरक कोण क्या होगा? मतलब उल्टा होता है, तो न्यून कोण नब्बे से कम, तो संपूरक क्या हो जाएगा? नब्बे से ज़्यादा, तो अधिक कोण बोलते हैं नब्बे से ज़्यादा वाले कोण को, सी उत्तर हो जाएगा। अगला है, यदि ट्रायंगल पी क्यू आर, त्रिभुज पी क्यू आर में क्यू का माप सैंतालीस है और आर का माप बावन है, तो पी का माप क्या हो जाएगा? एक सौ अस्सी में से सैंतालीस प्लस बावन को घटा देंगे, उत्तर कितना आ जाएगा? इक्यासी डिग्री, जो कि बी है। अगला है प्रश्न नंबर सात है, त्रिभुज ए बी सी बराबर है पी क्यू आर के, तो भुजा ए बी का संगत भुजा कौन सी हो जाएगी? पी क्यू हो जाएगी। अगला देखिए, अंग्रेजी विषय के एक विषय में पांच छात्रों के अंक आए हैं छत्तीस, अट्ठाईस, सात, उनचालीस और पैंतालीस, तो माध्यिका क्या क्या होगी? इसे हम जमा देंगे, सात, अट्ठाईस, फिर इससे बड़ा कौन सा है? छत्तीस, फिर उनचालीस और पैंतालीस, जो बीच वाला होता है वह माध्यिका होती है, तो छत्तीस हो जाएगा उत्तर।
बी। अगला है, अब है लघु उत्तरीय प्रश्न जो कि चार, दो अंक के हैं सभी, नौ से तेरह तक हैं ये। तीन बट्टे चार का प्रतिशत बताइए। तीन बट्टे चार को सौ से गुना कर दीजिए, प्रतिशत में परिवर्तित हो जाएगा, कितना आ जाएगा? पिचहत्तर प्रतिशत। अगला है, एक दुकानदार ने एक कुर्सी साढ़े चार सौ में खरीदी और पाँच सौ में बेच दी तो उसका प्रतिशत ज्ञात करना है, दो अंक का है। क्रय मूल्य कितना दे रखा है? साढ़े चार सौ। विक्रय मूल्य है पाँच सौ। तो लाभ कितना हुआ? पचास रुपये का घटा देंगे। तो लाभ प्रतिशत हमें ज्ञात करना है तो लाभ गुना सौ बट्टे क्रय मूल्य तो पाँच, पचास गुना सौ बट्टे साढ़े चार सौ सौ बट्टे नौ कितना हो जाएगा? ग्यारह सही एक बट्टे नौ प्रतिशत। अगला है, पच्चीस किलोग्राम का तीन सौ पचास ग्राम से अनुपात ज्ञात करना है तो पहले किलोग्राम को हम ग्राम में परिवर्तित कर देंगे तो कितना आ जाएगा? पच्चीस हज़ार। तो पच्चीस हज़ार बट्टे साढ़े तीन सौ कितना हो जाएगा? पाँच सौ अनुपात सात। अगला है बारहवा, तीन एक्स माइनस वाई प्लस ग्यारह और माइनस वाई माइनस ग्यारह का योग, पहले इन दोनों का योग करना है, उसमें से तीन एक्स माइनस वाई माइनस ग्यारह को घटाना है। तो पहले इस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, ये प्लस है तो ऐसे की ऐसी संख्या आ जाएंगी, और यहाँ पे माइनस है तो माइनस से गुना हो जाएगा, तीन एक्स और माइनस तीन एक्स माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस का वाई और माइनस माइनस प्लस का हो जाएगा तो प्लस का ग्यारह। देखिए यहाँ पर माइनस ग्यारह से माइनस ग्यारह कट गया, इसी प्रकार से तीन एक्स से तीन एक्स कट गया, क्या बचा? माइनस वाई और ग्यारह, माइनस वाई प्लस ग्यारह। अब है चार बट्टे नौ के समतुल्य चार परिमेय संख्या बनानी है, तो चार बट्टे नौ लिख देंगे, पहले दो बट्टे दो से गुना कर दिए आठ अट्ठे अट्ठारह, तीन बट्टे तीन से गुना कर दिए बारह बट्टे सत्ताईस, चार बट्टे चार से करेंगे सोलह बट्टे छत्तीस, पाँच बट्टे पाँच से करेंगे तो बीस बट्टे पैंतालीस, तो चार संख्याएं हो जाएंगी हमारी। अब है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो कि चार मार्क्स के हैं। पहला प्रश्न देखिए चौदहवा, एक वर्गाकार पार्क का क्षेत्रफल ज्ञात करना है जिसका परिमाप दे रखा है हमें साढ़े तीन सौ साठ मीटर। परिमाप दे रखा है किसी वर्गाकार का, तो हमें पता है वर्गाकार परिमाप सारी भुजाएं समान होती है, तो चार एक्स बराबर तीन सौ साठ मीटर हो जाएगा। तो भुजा क्या हो जाएगी? तीन सौ साठ बट्टे चार मतलब कि नब्बे मीटर की एक भुजा है। क्षेत्रफल हमें पता है वर्ग, वर्गाकार वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है? भुजा इंटू भुजा। तो नब्बे गुना नब्बे कर देंगे, कितना आ जाएगा? आठ हज़ार सौ वर्ग किलोमीटर, वर्ग मीटर सॉरी। प्रश्न नंबर पंद्रह देखिए, एक विद्यार्थी एक पुस्तक को प्रतिदिन एक से तीन बट्टे चार घंटे में पढ़ता है। यदि वह संपूरक संपूर्ण पुस्तक को छः दिनों में पढ़ता है तो उस पुस्तक पढ़ने में कुल कितने घंटे लगेंगे? एक पुस्तक एक सही तीन बट्टे चार, छः दिन पढ़ रहा है तो छः गुना कर देंगे, एक से तीन बट्टे चार को हम मिश्र से साधारण में बदलेंगे सात बट्टे चार, तो सात छः सत्ते बयालीस बट्टे चार कितना हो जाएगा? चार सही दो बट्टे दस घंटे।
अगला है, दो समांतर रेखाएँ दी हुई है एल तथा एम, को तिर्यक छेदी रेखाएँ काटती हैं तो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। एल और एम काट रही है तो अंत्य कोण क्या बन जाएँगे? जो अंदर वाले कोण होते हैं वह अंत्य कोण कहलाते हैं। तो सी एफ डी ई। बाहर कोण क्या हो जाएँगे? बाहर वाले कोण सभी, बाहर वाले बाहर की तरफ देखते हुए क्या हो जाएँगे? बी ए जी एच। संगत कोणों के युग्म कौन से हो गए? संगत कोण देखिए ए ई, इसी प्रकार बी एफ, इसी प्रकार जी सी और डी एच, ये सभी बराबर होते हैं, इसलिए E B F G C G और डी एच। अब देखेंगे एकांतर अंतःकोण के युग्म सी ई और डी एफ, जो जेड बनाते हैं वह होते हैं तो सी ई और एक हो जाएगा डी एफ, एक उल्टा जेड एक सीधा जेड। अब हम करेंगे खंड ब। खंड ब में हमें सारणी दी गई है जिसमें विद्यार्थी ये एक दो प्रश्न आएँगे आपके दस दस नंबर के। पहला प्रश्न देखिए, विद्यार्थी कक्षा छः सात आठ की विषय पाठ्य पुस्तकों के माध्यम से हमें तीन गणितज्ञों की जानकारी इकट्ठी करनी है, तो हमने कर ली है। देखिए पहला है आर्यभट्ट, जन्मतिथि दिसंबर चार सौ छिहत्तर ईस्वी, ईसा पूर्व सॉरी। जन्म हुआ था पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र पटना बिहार में। शिक्षा नालंदा विश्वविद्यालय में की। खोज क्या है? पाई और शून्य। दूसरा देखिए श्रीनिवास रामानुजन, 22 दिसंबर अठारह सौ सत्तासी तमिलनाडु में कैम्ब्रिज और पैचेपस कॉलेज से पढ़ाई की है। इन्होंने त्रिकोणमिति और लॉन्डो रामानुज स्थिरांक की हमें दिया था। अगला है शकुंतला देवी, 4 नवंबर उन्नीस सौ उनतीस बेंगलोर, मैसूर यूनिवर्सिटी से पढ़ाई की, वर्गमूल ज्ञात करना सिखाया। इसके बेस पर हमें कुछ प्रश्न और हैं, वह भी देख लेते हैं। आपके घर से प्रत्येक गणितज्ञ की जन्म स्थान की अनुमति दूरी, तो हम मध्य प्रदेश से लगाएँगे किसी भी, तो 1500 किलोमीटर होगा, लगभग 1500 किलोमीटर। आपके घर से प्रत्येक गणितज्ञ के जन्म के स्थान की दिशा सब दक्षिण में ही है, ज़्यादातर दक्षिण पूर्व या दक्षिण पश्चिम। अगला देखिए, किन किन गणितज्ञ का जन्म ईसा पूर्व तथा किन गणितज्ञों का जन्म ईसवीं शताब्दी में हुआ है। ईसा पूर्व आर्यभट्ट, ईसवी में श्रीनिवास रामानुजन और शकुंतला देवी। अब देखिए प्रश्न नंबर दूसरा दस मार्क्स का है। विद्यार्थियों अपने घर या आसपास परिवेश से दस वर्गाकार या तथा आयताकार वस्तुओं का चयन करना है और सारणी में लिखना है। वस्तुओं की लंबाई, चौड़ाई माप कर सारणी में लिखनी है। तो वस्तुओं के नाम हम लिखेंगे, ये दस लिखने हैं हमें बच्चों।
तो वस्तु जैसे पहले दो दिए हुए हैं लिखे हुए, बिस्कुट और पुस्तक। तीन सेंटीमीटर ये पुस्तक लगभग होती है अठारह सेंटीमीटर, चौड़ाई दो और सात। तो परिमाप हमें पता है, दो गुना लंबाई प्लस चौड़ाई हो जाएगा, दस हो जाएगी, इसकी पचास हो जाएगी। क्षेत्रफल छः इसका हो जाएगा, क्षेत्रफल लंबाई गुना चौड़ाई होता है एक छब्बीस। इसी प्रकार से आपको दस चीज़ों को एकत्र करके यहाँ पे लिखना है और इन चारों प्रश्नों के उत्तर भी लिखने हैं। तो किस वस्तु का क्षेत्रफल अधिक है, सबसे अधिक क्षेत्रफल जिसका निकलेगा वह हमें लिखना है। ये आप स्वयं कर सकते हैं, आप कोई भी वस्तुओं का नाम लिखिए और उनका परिमाप लिख दीजिए और हो जाएगा। सबसे कम परिमाप वाला क्षेत्र वस्तु, सबसे अधिक क्षेत्रफल और सबसे कम क्षेत्रफल में अंतर, जिन वस्तुओं के कब से सबसे कम, सबसे अधिक है और सबसे कम है उनके बीच में अंतर निकालना है। और ऐसी वस्तुओं का नाम जिसकी लंबाई चौड़ाई बराबर हो, ऐसी किन्हीं दो वस्तुओं भी हमें लिखनी है जिनकी लंबाई चौड़ाई बराबर हो, वह वस्तु हमें यहाँ पर दर्शानी है। बिल्कुल सिंपल प्रश्न हमने हम आपके हिसाब से पूरा देखिए पूरा आपके लिए लेकर आए हैं ओरिजिनल पेपर। इसी प्रकार से और भी लाएंगे आपके लिए। तो जुड़ रही चैनल से लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।